वहें पंजाब किसान मजदूर संघर्श कमीटी के महासोचेव सरवन सिंग पंधेर ने कहा कि 15 मार्च को वो किसान शुबकरन के गाउं बलो हो जाएंगे और अपने गाउं से 21 कलश लेकर बॉर्टर पर आएंगे उन्होंने आगे कहा कि हम ये कलश यात्रा हर्याना के गाउं में निकालेंगे, हम देश को बताएंगे कि शुबकरन शहीद हो गए क्योंकि हम अपनी राजधानी जाना चाहते थे, क्योंकि हम MSP के लिए कानूनी गैरेंटी मांग रहे थे आए सुनते हैं उन्होंने और क्या कुछ कहा है ये कल श्यात्रा करेंगे तो पहली जो 22 को शहीदी समागम की रैली होगी वो इधर एक करेंगे उसके बाद फिसार में दूसरी इधर अमवाला साइड में पूरे एरिये में आपको कौन-कौन जिलो में जाएगी ये भी बता देंगे उसके बाद हम लोग बाड़ा मौडा मंडी में ये 31 मार्च को ये बड़ी शहीदी समागम करेंगे शहीद सुपकर्ण के प्लक्ष में और सारी बाद देश के सामने रखेंगे हमारा शहीद सुपकर्ण सिंग इसलिए शहीद किया गया क्योंकि हम अपनी राजधानी में जाना चाहते थे क्योंकि हम MSP Legal Grantee कानून मांग रहे थे ये हमारा कसूरता ये सारी बाद देश के समक्ष लेके जाएंगे एक तो हमारा ये कारेक्राम है और पूरे देश में बड़ी महांपंचातिया और सद्धाजली समागम इसी तरह से उसकी डेट आगे जाकर आपके सामने पूरे पूरे लेगी वो करेंगे उसके बाद जो भाजपा गठ जोड है इसका हर गाओं में देश के हर गाओं में जब भी भाजपा गठ जोड के लीडर्स या भाजपा के लीडर्स आएंगे वहाँ पीसफुली जाएंगे और उनसे शहीद सुपकर्ण जी की तक्ति लेकर मांगों की तक्ति लेकर उनसे मांग करेंगे पी ये शहीद सुपकर्ण सी क्या कसूर था क्यों उसे शहीत किया गया और उसे अपनी मांगों को लेकर और जो हमारे उपर बरबरता से जो कारवा ही हुई जिस तरह से यहां पर हुआ जिस तरह से हमारे बहुत से नाउजवानों को जख्मी किया गया किसान मुईदूर को जख्मी किया सारी बात उसके सामने रखेंगे करने का समेंद सवाल जवाब होंगे हम इससे कुछ भी आगे नहीं करेंगे अगर हमारे लोगों को वो सवाल भी नहीं करने देते हैं हमें अपनी बात भी नहीं रखने तो फिर हम लोग कालो जंडो काले जंडे दिखाएंगे और विरोध करेंगे भी आप हमें अपनी बात भ झाल झाल